Hello everyone, my name is Chandan Singh and welcome to my channel. Guys, speaking program जो मैंने शुरू किया है बिगनर्स के लिए, उसका ये PART-2 है। अब देखते हैं इसमें क्या होगा। गाइस, आपको करना क्या है, क्योंकि आपका कोई पार्टनर नहीं है घर पर, आप घर पर अकेले हैं और आपको खुद से ही बात करनी है, तो कोई भी पास्ट घटना जो आपको याद हो, नहीं तो कोई भी कहानी, कोई किसी बुक की कहानी आपको याद हो, आपको क्या करना है कि एक पेज लेना है और इस तरीके से उस कहानी को ड्रॉ करना है। कहानी बोलने से पहले आपको पहले उसके कुछ इमेज, जो जो हुआ, जैसे जैसे हुआ, वो ड्रॉ करना है। मैं आपको बताता हूं, मैंने कहानी ड्रॉ किया है, फिर आपको करना क्या है। मैंने यहां पर एक ड्रॉ किया है कि एक राम नाम का, राम नाम का लड़का था। राम सुबह उठा, फ्रेश हुआ, तैयार हुआ, ब्रेकफास्ट लिया। मैंने सारा यहाँ फर्स्ट फॉर्म लिखा है ताकि आप सेकंड फॉर्म खुद करेंगे। तो मैंने एक स्टोरी, मतलब एक बॉक्स के अंदर ये बना दिया। आप भी ऐसे ऐसे बॉक्सेस बनाइए, बहुत ध्यान से देखिए गाइस, ठीक है। उसके बाद वो हमेशा की तरह बस स्टॉप पे गया। बस स्टॉप पे वो खड़ा था, बहुत सारे पैसेंजर्स वहां ऑलरेडी थे। अचानक उसने देखा कि एक बंदा आया और उसने वहां जो एक लड़की खड़ी थी उसका बैग छीन लिया और भाग गया। तो ये दूसरा बॉक्स हो गया। एक घटना देख रहे हैं, चित्र के माध्यम से मैंने उसको ड्रॉ कर दिया। उसके बाद यहां देख लीजिए, वो लड़की चिल्लाने लगी, हेल्प हेल्प, बचाओ, चोर चोर, ऐसे चिल्लाने लगी। तो राम चूंकि वहीं पर खड़ा था, वो चोर के पीछे भागने लगा। सेंटेंस को समझिए कैसे आप इसको अंग्रेजी में बोलेंगे। भागने लगा। उसके बाद फाइनली उसने उसको दबोच लिया चोर को और वो बैग को छीन लिया चोर से। चोर वहां से भाग गया। फिर उसने बैग हैंडओवर कर दिया लड़की को, लड़की ने thank you बोला। यहां तक हो गया। नेक्स्ट वीक, अगले हफ्ते अचानक दोनों कहीं पर टकराए, मतलब अचानक एक दूसरे को उन्होंने देखा। फिर दोनों कॉफी शॉप गए और वहां पर उन्होंने कॉफी, अ, पी। उसके बाद एक दूसरे का नंबर एक्सचेंज किया और फ्रेंड्स बन गए दोनों। यहां तक समझ में आ गया। फिर एक दिन वो दोनों पार्क में बैठे हुए थे, अचानक एक लड़का आया जो कि बदतमीज सा था, गुंडे टाइप था, रफियन था। वो कमेंट पास करने लगा लड़की पर। लड़के से बर्दाश्त नहीं हुआ, राम से बर्दाश्त नहीं हुआ, राम उस लड़के से फाइट करने लगा और उसको वहां से भगा दिया। तो ये बात लड़की को काफी अच्छी लगी कि मेरा, मेरे लिए इतना केयर करता है। तो लड़की ने फाइनली उसे I love you बोला और दोनों एक दूसरे के हो गए। ये एक कहानी है। अब इस कहानी को अंग्रेजी में आपको बोलना है, तो चूंकि आप बिगनर्स हैं, तो बिगनर्स हैं इसलिए पहले आप ड्रॉ कर लेंगे कुछ भी झूठ मूठ का, ताकि आपको पता रहे कि अच्छा यहां ये हुआ, यहां ये हुआ। वो ड्रॉ करने के बाद उसको देखेंगे और फिर बोलने की प्रैक्टिस करेंगे। ये आपको करना है दोस्तों।
अगर आप ये कर पाते हैं, यकीन मानिए आपकी फ्लुएंसी भी आएगी और हेजिटेशन दूर हो जाएगी। और इसके लिए कोई पार्टनर भी नहीं चाहिए। कमेंट बॉक्स में आप लिखते हैं कि कोई पार्टनर नहीं है, मैं किससे बोलूं, मैं ऐसे घर वालों से बोलता हूं, कहते पागल है, ऐसे कमेंट्स आते हैं मुझे। कोई बात नहीं है, आप एक कोना पकड़िए, खुद बैठिए और जैसा मैं आपको कह रहा हूं वैसा आप कीजिए, होगा फर्क। लेकिन ये फर्क तभी पड़ेगा जब आपको टेंसेज आते होंगे। आपको पता होना चाहिए कि सेंटेंस कैसे बनाते हैं। मैं जा रहा हूं तो I am going ही होगा ना, ये पता होना चाहिए। एनीवेज, अब ये बोलने के लिए कुछ वर्ड्स हैं जो ध्यान में रखते हैं। अगर आपको बोलना है हमेशा की तरह, तो इसकी अंग्रेजी आपको बोलनी है एज यूजुअल। एज यूजुअल का आप इस्तेमाल कीजिए। जैसे लड़की ने शोर मचाया, यहां पर एक फ्रेज यूज होगा raise an alarm. Raise an alarm का मतलब है शोर मचाना, मतलब किसी दिक्कत में आप हैं तो आप एक शोर मचाते हैं, तो रेज एन अलार्म उसे बोलते हैं, इसका इस्तेमाल है। इन ऑर्डर टू का इस्तेमाल है कि उस लड़की की मदद करने के लिए, तो in order to help that girl. फिर एक वर्ड है दबोच लेना, उसको हम बोलेंगे nab, N A B, nab. Nab मतलब दबोच लेना। भागने को फ्ली भी कह सकते हैं, फ्ली मतलब भाग जाना। सौंपने को हैंड ओवर, उसने पर्स को हैंड ओवर किया और अचानक दोनों मिले थे, उसको कम अक्रॉस कहते हैं। तो ये सब कुछ हो गया। अब हमें बोलने की करनी है प्रैक्टिस। तो मैं चाहता हूं कि आप इसका एक स्क्रीनशॉट ले, उसके बाद आप भी ट्राई कीजिएगा, मैं भी ट्राई करता हूं। तो मैं हटता हूं, आप एक स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा इस। सो गाइज आई होप कि आपने इसका स्क्रीनशॉट ले लिया होगा। अब शुरू करते कहानी को बोलना। मान लीजिए ये घटना घटी पिछले महीने। अब हम एक एक बॉक्स को तोड़ना शुरू करेंगे। राम बोल, आपको बोलना है कि last month Ram as usual got up in the morning, he got fresh, got dressed, after that he had breakfast. Then he went to the bus stop and started waiting for the bus. There were so many passengers standing there. There was a girl, she had a handbag in her hand. Suddenly a boy came over there and snatched the handbag of the girl and ran away from there. The girl raised an alarm and Ram, in order to help that girl, started running after the boy. And finally he nabbed that thief and snatched the bag from his hand. Then the thief fled from there. वहां से भाग गया. Then Ram came to the girl and handed over the purse to the girl. The girl said, thank you. Next week, they both came across each other and they went to a coffee shop and started having coffee. There, they exchanged each other numbers and became friends. अब देखिए, One day they both were having a stroll in the park. Suddenly a ruffian boy, यानी कि जो गुंडा था, अ गून या रफियन या hooligan, came over there and started passing some comments on the girl. Ram couldn't tolerate this and he started fighting with that goon. Finally, the goon ran away from there. The girl saw this happening and she thought that this man can really protect me in future. He is a good match for me. So the girl said, I love you to the boy. बात खत्म। तो ऐसे आपको कहानी को बोलना है दोस्तों। जब आप बोलेंगे तो आपको ये पता होना चाहिए कि एक बॉक्स में आप देखेंगे कि अगर वो सुबह उठा, फ्रेश हुआ तो सेकेंड फॉर्म लगाइए, आपको पता है अगर पास्ट टेंस। फिर देखिए कि इसमें क्या सूट कर रहा है। अगर आपको लग रहा है कि वो इंतजार करने लगा तो आप स्टार्टेड लगाइए कि ही स्टार्टेड वेटिंग। तो बस मैं यही समझाना चाह रहा था कि आप ऐसा कोई भी एक कहानी चित्र के माध्यम से लिखें और उसको बोलने के लिए कोशिश करें। अगर आप ये करते हैं तो फर्क जरूर पड़ेगा दोस्तों। तो बस यही था, मिलते हैं अगले वीडियो में। और अगर आपको ये वीडियो समझ में आ रहा है, पसंद आ रहा है, तो प्लीज गाइज आप लाइक जरूर करें, लाइक तो बनता है बॉस। तो बस दोस्तों आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में। Till then take care, keep practicing and have fun. Thank you guys.